नमस्कार, आप देख रहे हैं next9news political byte और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी का एक और बड़ा बयान सामने आ गया है, जिसमें वो विदेश मंत्री और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर के बड़ी बातें कह रहे थे, उनके ऊपर आरोप लगा रहे थे और उनके इन तंज भरे अंदाज को देख करके जो इस वक्त सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा यूजर्स जो है अपनी बातें रख रहे हैं। क्या कुछ कह रहे थे राहुल गांधी, सुनिए।
कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक बार फिर विदेशी धरती से केंद्र की मोदी सरकार पर हमला बोला है। राहुल गांधी ने लंदन में दावा किया है कि मोदी सरकार में लोकतंत्र पर हमला किया जा रहा है। राहुल गांधी लंदन में इंडियन जर्नलिस्ट एसोसिएशन के कार्यक्रम में भाजपा के उन आरोपों की जो है धज्जियां उड़ाते हुए नजर आए, जिसमें उन पर भारत को बदनाम करने का आरोप लगाया गया था। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कहा कि विदेश मंत्री एस जयशंकर चीन के खतरे को नहीं समझते हैं। राहुल गांधी ने दावा किया कि लद्दाख में भारत का लगभग 2000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र चीनी कब्जे में चला गया है। उन्होंने कहा कि मैं दोहराता रहता हूं कि चीन ने हमारी जमीन पर कब्जा कर लिया है, लेकिन सरकार पूरी तरह से इससे इनकार कर रही है। ये खतरनाक है। आपको बता दें कि राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा का जिक्र करते हुए कहा कि भारत जोड़ो यात्रा इसलिए आवश्यक हो गई है क्योंकि हमारे लोकतंत्र पर हमला हो रहा है। मीडिया, संस्थागत ढांचे, न्यायपालिका और संसद सभी पर हमले हो रहे हैं। हमें अपनी आवाज़ और लोगों की आवाज़ को सामान्य चैनलों के माध्यम से रखने की बहुत मुश्किल हो रही है। यह आधुनिक भारत में पहले कभी नहीं देखा गया था। राहुल ने अपनी भारत जोड़ो यात्रा की तुलना तीन दशक पुरानी बीजेपी की रथ यात्रा से की। उन्होंने कहा कि बीजेपी की भी रथ यात्रा थी, एक अंतर है, उस यात्रा का केंद्र एक रथ था जो राजा का प्रतीक है। हमारा रथ लोगों को जुटा रहा है और गले लगा रहा है। राहुल गांधी ने कहा कि भाजपा के खिलाफ लोगों में काफी गुस्सा है। भारत जोड़ो यात्रा में ये देखने को मिला, लेकिन मीडिया इसके बारे में नहीं दिखाएगी। इस यात्रा में बहुत अंडर करंट था। उन्होंने कहा कि हम संस्थागत ढांचे से लड़ रहे हैं। आरएसएस और बीजेपी उन संस्थानों को अपने कब्जे में लिए हैं जिन्हें तटस्थ रहना चाहिए।
राहुल गांधी के इस बयान के बाद जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और दूसरी तरफ जो है विदेश मंत्री के ऊपर कई सारे सवाल उठने लग गए हैं। राहुल गांधी के इस बयान को सुनने के बाद अब आप लोग को क्या लगता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए next9political byte.